आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि ट्रांसफार्मर क्या है तथा इसका सिद्धांत समझाइए, ठीक है? तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि ट्रांसफार्मर है क्या। तो ट्रांसफार्मर एक ऐसी युक्ति है, क्या है? ऐसी युक्ति है जो क्या करती है? प्रत्यावर्ती वोल्टेज, ठीक है? प्रत्यावर्ती वोल्टेज व प्रत्यावर्ती धारा को बदलने का काम करती है। प्रत्यावर्ती वोल्टेज, ठीक है, या धारा को क्या करने का काम करती है? परिवर्तित करने का काम करती है, ठीक है। लेकिन ये याद रखिएगा कि आवृत्ति जो होती है वो नहीं बदलती है, ठीक है, ठीक है। तो क्या करती है ट्रांसफार्मर? एक ऐसी युक्ति जो प्रत्यावर्ती वोल्टेज या धारा को परिवर्तित करने का काम करती है, ठीक है, या करती है, ठीक है। तो ये किस सिद्धांत पे कार्य करती है, अब हम लोग ये भी देख लेते हैं। इसको हम लोग एक चित्र के माध्यम से समझेंगे, ठीक है। तो चित्र में हमने क्या दिखाया, एक ट्रांसफार्मर दिखाया है, ठीक है, जिसमें क्या है, हमने पटलित लौ क्रोड लगे हुए हैं, ठीक है, या पटलित क्रोड कह सकते हैं। इस क्रोड में क्या है कि फेरों की ये हमने तार लपेट रखे हैं, ठीक है। इससे क्या है, एक प्राथमिक कुंडली का निर्माण हुआ तथा उसके दूसरे सिरे पे हमने तारों की संख्या को लपेट करके क्या बनाई है, द्वितीय कुंडली बनाई है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि प्राथमिक कुंडली पर, प्राथमिक कुंडली पे क्या करते हैं कि हम लोग निवेशी देते हैं, ठीक है, प्रत्यावर्ती निवेशी वोल्टेज देते हैं। तो क्या होता है कि इसमें ये जो हमारी प्राथमिक कुंडली होती है, इसमें ये हमारी कुंडली जो होती है वो क्या हो जाती है, चुंबकित हो जाती है, ठीक है, पहले पहले हाफ के लिए। दूसरे हाफ के लिए क्या होता है कि ये जो हमारी कुंडली होती है, जो क्रोड है, वो दूसरी तरफ चुंबकित हो जाती है। यानी कि पहली बार में अगर इस ओर हमारा फ्लक्स चल रहा होगा तो दूसरे हाफ के लिए क्या होगा, इस तरफ चलने लगेगा। तो इस कारण से क्या होता है कि प्रत्यावर्ती जब हम लोग वोल्टेज यहाँ पे लगाते हैं तो एक बार ये इस ओर चुंबकित हो जाता है और एक बार इस ओर चुंबकित हो जाता है। तो बार बार ऐसा होने से क्या होता है कि इस ये जो हमारी द्वितीय कुंडली है इसमें फ्लक्स में परिवर्तन होता है। तो हम लोग जानते हैं कि जब द्वितीयक में फ्लक्स में परिवर्तन होता है ठीक है। तो फ्लक्स परिवर्तन होने के कारण क्या होता है कि इसमें एक धारा प्रवाहित होने लगती है, यानी कि हमने चेंज कहाँ हो रहा था, चेंज यहाँ हो रहा था, ठीक है। उसके कारण क्या हुआ, क्योंकि ये एक ही क्रोड से जुड़ी हुई, इस कारण से द्वितीयक में हमें धारा प्रवाहित होने लगती है, या कहें वोल्टेज हमको प्राप्त होता है। अगर ये यहाँ पर बंद हो या हमने यहाँ एक लोड लगा के रखा हो तो यहाँ पर हमें क्या मिलेगी, एक प्रत्यावर्ती धारा और वोल्टेज प्राप्त हो जाएगी, ठीक है, लेकिन उसकी आवृत्ति नहीं बदलेगी। तो ये किस सिद्धांत पे कार्य करता है, ये अन्योन्य प्रेरण, ठीक है, अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है। यानी कि हमने चेंज कहाँ किया, एक कुंडली में चेंज किया, या कहें एक कुंडली में धारा परिवर्तित हो रही या वोल्टेज परिवर्तित हो रही, लेकिन उसका जो परिणामी है वो कहाँ देखने को मिल रहा है, हमें द्वितीय कुंडली में देखने को मिल रहा है। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा ट्रांसफार्मर है वो अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है, सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। तो यही हमसे पूछा गया था। अगर हम बात करें ट्रांसफार्मर की, तो ट्रांसफार्मर दो तरीके का होता है, एक होता है उच्चाई ट्रांसफार्मर, ठीक है, और दूसरा होता है अपचायी ट्रांसफार्मर, ठीक है, उच्चाई ट्रांसफार्मर और एक होता है हमारा, एक होता है हमारा अपचायी ट्रांसफार्मर, ठीक है। और ये दोनों जो हैं वो किस किस बात पर निर्भर करते हैं, ये दोनों ट्रांसफार्मर जो हैं वो हमारी प्राथमिक और द्वितीयक कुंडली में फेरों की संख्या पे निर्भर करते हैं। अगर ये N1 है और ये N2 है, तो इन दोनों को अगर हम बदलते जाएं तो हमको ये दो प्रकार के ट्रांसफार्मर प्राप्त हो जाएंगे। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।